आज की यह वीडियो BA 5th semester के हिंदी के फर्स्ट पेपर की महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है। आपके जानकारी के लिए बता दें, आज के इस वीडियो में जितने भी प्रश्न और उत्तर दिए गए हैं वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये सारे क्वेश्चन पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हुए, इस बार भी कई सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में जो पूछे गए उस वीडियो में इंक्लूडेड है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। आप कहीं ना कहीं किसी उम्मीद और किसी आशा के साथ इस वीडियो को देखने आए हैं, तो हम आपकी जो उम्मीद है, जो आपकी आशा है, उसको पूरी तरह जायज़ जाने देंगे, ठीक है। जरा सा भी हम आप लोगों के लिए ये नहीं सोचेंगे कि अरे क्वेश्चन आपको बता दिया आए या ना आए। इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, आप खुद ही आप पेपर देकर आएंगे तब बताएंगे कि सर हाँ आपने जो बताया था लगभग लगभग वही प्रश्न आए थे। तो गारंटी है ये प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेंगे, क्योंकि पूरा का पूरा महासंग्राम का मतलब यही हुआ कि लगभग लगभग क्वेश्चन इसी वीडियो से फंसेंगे, ये आप सभी को मालूम ही है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो की, आ, वीडियो को, नहीं तो आप लोग कहेंगे कि बकवास ज़्यादा करते हैं सर। देख लीजिए यहाँ पर पूरी जानकारी लिखी है। आपका वर्ष तृतीय यानी कि थर्ड ईयर है और सेमेस्टर आपका पंचम है, सब्जेक्ट आपका हिंदी है, प्रश्न पत्र का नाम फर्स्ट पेपर है जिसका नाम है साहित्य और hindi alochna। तो सारे क्वेश्चन इसी से जुड़े होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहले आपको इसी प्रकार पेपर देखने को मिलेगा, कुछ अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन रहेंगे, फिर लघु उत्तरीय रहेंगे, कुछ दीर्घ उत्तरीय रहेंगे, ऐसे ही आपको पूरा पेपर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो पहले मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, फिर उसके साथ साथ मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड उसका आंसर भी बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है। ये महासंग्राम रिवीजन क्लास है। हालांकि ये सारे क्वेश्चन जब लगभग हमारी पिछली वीडियो में इंक्लूडेड हैं, लेकिन उन सभी कई सारे वीडियो के जो क्वेश्चन हैं और कई सारे जो पीडीएफ हैं उनको इस वीडियो में मैंने मर्ज कर दिया, ताकि आपको सिर्फ एक वीडियो देखने की आवश्यकता पड़े, बाकी कुछ और ना देखने की आवश्यकता पड़े, उसी वीडियो में आपकी पूरे एग्जाम की तैयारी हो जाए, ठीक है। तो पहला है काव्य हेतु काव्य का, ठीक है, सृजात्मक सूत्र है, स्पष्ट कीजिए। मतलब काव्य मतलब क्या होता है, रचना या फिर कविता, ठीक है। तो कविता का जो कुछ चीज़ें सृजनात्मक होता है, सजने वाली कुछ चीज़ें होती नहीं, सजने वाले सूत्र, ठीक है भाई। जैसे कि इंसान मेकअप करता है, ठीक है, तो उसी तरह रचनाएं होती है, उसमें भी कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं, कुछ सूत्र ऐसे होते हैं जिससे उसकी एक तरीके से सजाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार का ये प्रश्न है, ये हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कदार रिपीट हो जाता है, तो आप तैयार कर लेंगे तो बेशक आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा, अदरवाइज आप इग्नोर भी कर सकते हैं। मेरा एक उद्देश्य यही है कि आपकी परीक्षा कल या परसों है तो इस प्रश्न को आप इग्नोर कर सकते हैं। अगर आपकी परीक्षा पाँच से छः दिन बाद है तो इस प्रश्न का उत्तर तैयार कर सकते हैं, और इन सभी प्रश्नों का उत्तर आगे जो पीडीएफ है देने वाले हैं उसमें मिल जाएगा, ठीक है। और नहीं जिन भाई लगभग लगभग प्रश्नों को तो उत्तर मिल जाएगा पीडीएफ में ही, जिनका नहीं मिलेगा उसको आप लोग इंटरनेट पर सर्च कर लेंगे, सिंपल सा। कोई क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदिए और सीरीज नहीं खरीदिए तो भाई कोई बात नहीं है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो कि हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, very very important top level का क्वेश्चन है। लिखा है कि अलंकार की परिभाषा दीजिए, ठीक है, देते दीजिए और इसके कुछ उदाहरण प्रस्तुत कीजिए, मतलब कि अलंकार की परिभाषा दीजिए और कुछ अलंकारों के बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो हम अनुप्रास, यमक, ठीक है, और बहुत सारे आप लोग, ठीक है, अनुप्रास, यमक, ठीक है, और उत्प्रेक्षा, बहुत टाइप के उत्प्रेक्षा अलंकार, बहुत सारे टाइप के अलंकार होते हैं जिसको मैंने महासंग्राम वीडियो में कवर कर रखा है, जो कि आपको आगे क्वेश्चन दिखेंगे भी, उसका उत्तर भी दिखेगा, ठीक है। तो टॉप लेवल का क्वेश्चन, इसको ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया किन्हीं दो शब्द अलंकारों के नाम लिखे। ये भी पॉपुलर क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन जो हम बता रहे हैं ना, ये पिछले सालों में रिपीट हो चुके हैं और इस बार भी कई सारी यूनिवर्सिटी में परीक्षा हो चुकी है, उसमें पूछे गए थे, ठीक है। ये नहीं कि हवा हवाई में बात कर रहे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया यमक अलंकार, ठीक है, यमक अलंकार का कोई उदाहरण दीजिए। यमक अलंकार आप आपने देखा होगा कि आप एट्थ नाइन्थ टेंथ से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, ट्वेल्थ में। तो यमक अलंकार का सबसे बड़ा उदाहरण आप लोग जानते हैं कि कनक कनक ते सौगुनी वाला, ठीक है। तो कनक में ए, मतलब कि कोई शब्द आए कई बार लेकिन उसका जो अर्थ है वो भिन्न हो, जैसे कि कनक का मतलब होता है धतूरा और कनक का मतलब होता है सोना भी, ठीक है। तो यानी कि है दोनों का मतलब कि कनक कनक है दो बार, शब्द दो बार, लेकिन दोनों का जो शब्द है उसका मतलब जो है वो अलग अलग है, ठीक है। जैसे कि पहले कनक का अर्थ जो हो गया आप लोग जानते हैं क्या है, और दूसरे कनक का अर्थ आप जानते हैं क्या है, यानी कि पहले का जो अर्थ है वो होता है सोना, ठीक है, दूसरे का धतूरा, यानी कि अगर आपको सोना भी ज़्यादा मिल जाएगा तब भी आप लोग पागल हो जाएंगे, और आपके पास ज़्यादा अगर मान लीजिए धतूरा, यानी कि आप लोग ज़्यादा, ठीक है, जो मतलब कि मतलब कि आप धतूरा का मतलब नशे वाली चीज़ होती है, ठीक है, तो इसका यूज कर लेंगे तब भी आपको समस्याएं हो जाएंगी, ठीक है। तो यानी कुल मिला के दोनों समस्याएं होंगी। अगला प्रश्न है भैया कि अलंकार संप्रदाय के समर्थक कई बार बता चुके, पॉपुलर क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, इस बार भी आया, आने वाले दिनों में भी आएगा। शब्द अलंकार दो बार रिपीट हुआ, कोई बात नहीं, इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न बहुत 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 ही महत्वपूर्ण है, जो कि फंसेगा फंसेगा हमेशा परीक्षा में फंसता है, इस बार भी फंसेगा, ठीक है। वक्रोक्त के कितने भेद होते हैं, हमेशा फंसता है, तो वक्रोक्त के बारे में आप अच्छे तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला है कि इलियट में, ठीक है, नैरेक्तता के सिद्धांत को ये इग्नोर कर दीजिए, मुझे नहीं लगता कि ये आता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया आई ए रिचर्ड्स ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, लेकिन पढ़ लेंगे तो बेटर रहेगा, बाकी आप इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन रिचर्ड्स जो आई ए एस रिचर्ड्स है, जो कि प्रमुख विद्वान है, इन पे जुड़ा एक प्रश्न फंसेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। अब कौन फंसेगा इस बात की गारंटी नहीं है, हो सकता है उनके सिद्धांत से जुड़ा क्वेश्चन आ जाए, हो सकता है रिचर्ड्स के मन को क्या कहा गया ये प्रश्न आ सकता है, तो एक प्रश्न जरूर फंसेगा, ध्यान रखेंगे आप सभी, ओके। लघुत्तरीय में कुछ आपको इस प्रकार प्रश्न देखने को मिलेंगे। अब भैया लघुत्तरीय में कुछ देख लेते हैं किस प्रकार के आएंगे। अरस्तु का विरेचन सिद्धांत, या अरस्तु से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। वर्ड्सवर्थ के काव्य यानी कि जो कि प्रमुख, ठीक है, हिंदी के रचनाकार हैं और प्लस विद्वान भी हैं, इनकी काव्य यानी कि रचनाएं जो हैं उसकी जो भाषा संबंधी मान्यताओं के बारे में एक क्वेश्चन कभी कदार आ जाता, हमेशा नहीं आता, ठीक है।
और अगला क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण है, इसे इग्नोर कर सकते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट वीर रस वाला जरूर पढ़ेंगे, ये महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है, ठीक है। और प्रासंगिक कथा वस्तु के कितने भेद होते हैं, ये भी कभी कभार आता, हमेशा नहीं आता, इग्नोर कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। दीर्घ उत्तरीय का पहला प्रश्न भैया, जिसको लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन देख बोलते हैं आप लोग, ठीक है। तो भारतीय साहित्य शास्त्र के अनुसार काव्य प्रयोजन की विवेचना कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका, तो याद रखेंगे, ठीक है। ये सारे प्रश्न पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, काव्य को प्रभावित करते हुए, यानी कि रचना की परिभाषा, कविता की परिभाषा देते हुए उसके जो स्वरूप होते हैं उनके बारे में आपको लिखना, ठीक है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारतीय काव्य शास्त्र में अलंकार सिद्धांत विषय पर टिप्पणी लिखे, ये भी महत्वपूर्ण है। मतलब कि अगर आप इन तीनों दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को जो उत्तर है उसको तैयार कर लेंगे तो एक प्रश्न फंस जाएगा, तो एक क्वेश्चन फंसने का मतलब ये होगा कि आपके दस नंबर पक्के हो गए, ठीक है, सिंपल सा फंडा। ओके, तो इस प्रकार आपको मॉडल पेपर देखने को मिलेगा, जो कि मैंने आपको फॉर्मेट एक मॉडल दिखा दिया है। बाकी हम अब बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर सीरीज की ओर, ठीक है। ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं सारे क्वेश्चन है। पहला प्रश्न है भैया कि रस, आपने तो भाई आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि भैया रस के बारे में, ठीक है, हिंदी पढ़ा तो रस के बारे में जरूर पढ़ा होगा, ठीक है। तो रस के भेद बताइए, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, रस के नौ प्रकार बताए गए हैं या फिर नौ भेद बताए गए हैं, जिनमें से कुछ आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है। पहला है श्रृंगार रस, हास्य रस, करुण रस, रौद्र रस, वीर रस, भयानक रस, बीभत्स रस, अद्भुत रस तथा शांत रस। ये जो है वो बहुत ही पॉपुलर रस हैं। ये मैंने देखा है कई बार, मतलब कि जब जब भी परीक्षा होती है हिंदी की फिफ्थ सेमेस्टर की, या इससे पहले जब सेमेस्टर नहीं था उसके पहले थर्ड ईयर था, उसमें भी ये प्रश्न आता था, हमेशा आता था और याद रखेंगे। और नौ रस होते हैं और इन दो नौ जो रस हैं वो जिन्होंने माना उनका नाम है अभिनव गुप्ता, ठीक है, और सम्मट ने, ठीक है, मम्मट ने। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि भैया शब्द शक्ति कितने प्रकार की होती है, ठीक है। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। जो छात्र अभी तक वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा ताकि आपको पता चल सके कि कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी परीक्षा में आने की संभावना, कम से कम इतना तो जान लीजिए। हम ऐसे भी आप लोगों को दो घंटे दो घंटे के तो वीडियो बनाते नहीं, देखते होंगे आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो होती है तो 20 से 25 मिनट की, ठीक है, लास्ट है 30 मिनट, 30 मिनट पे हमारे ऊपर वीडियो शायद ही कोई गई होगी, निन्यानबे में एक प्रतिशत चाहे गई होगी, बाकी सब कम के रहते हैं। हम चाहते हैं कि आप लोगों को हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बेसिक से परिचय दे दिए, ताकि उसके बाद हम आपको पीडीएफ दे दें, पीडीएफ से आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लें, ठीक है। ये हमारा फंडा मेन है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि मार्क्सवादी आलोचना आ, की समीक्षा संबंधित सिद्धांत बताइए, ठीक है। तो ये एक प्रश्न आपको मार्क्सवादी आलोचना पे जुड़ा फंसेगा, जिसके बारे में हम जान लेते हैं, ठीक है।
वर्तमान समय में जिसे प्रगतिवादी समीक्षा कहा जाता है वह कार्ल मार्क्स से पूर्व भी थी, परंतु उन विद्वानों के विचार व्यवस्थित एवं अन्य ठीक है सुनियोजित नहीं थे। कहने का मतलब ये है कि वर्त, वर्तमान जो समय मतलब करंट समय जो चल रहा है, ठीक है, इसमें प्रगतिवादी समीक्षा इसको कहा जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। वर्तमान समय में जिसे प्रगतिवादी समीक्षा कहा जाता है वह जो कार्ल मार्क्स से पूर्व यानी कि जो कार्ल मार्क्स विद्वान है, ठीक है, और प्रमुख कवि हैं, इनसे पूर्व भी थी, ठीक है, परंतु विद्वानों के विचार व्यवस्थित एवं ठीक है, सुनियोजित मतलब कि जो विद्वान थे, जो कवि लोग थे, इनके जो विचार थे ना वो एक सटीक स्थान पर नहीं थे, व्यवस्थित नहीं थे। कोई ये मानता था, कोई वो मानता था, कोई ऐसे सिद्धांत है, कोई वैसे सिद्धांत, ऐसे सिस्टम चलता था, ठीक है। और जैसे बेलस्की हर्जन, ठीक है, चर्नी सेवेस्की, ठीक है, ब्लूवीज आदि चिंतकों ने इस दिशा में कार्य किया। यानी कि कुछ प्रमुख जो आ, हमारे समाजशास्त्री जो प्रमुख विद्वान हैं, फिर बाद में जाके कुछ लोगों ने इस दिशा में अपना कार्य वो है इसके क्षेत्र में अपना कार्य बढ़ाया, ठीक है। तो उसके बाद मार्क्सवाद के जनक का, ठीक है, मार्क्सवाद के जनक कार्ल मार्क्स ने इस विचारधारा को, ठीक है, पल्लवित किया, ओके। और एंजल्स ने मार्क्सवाद के सिद्धांतों के विस्तार पूर्वक विवेचना की जी, मतलब कि इसके बारे में डिटेल से लिखा और विस्तार से उसको एक्सप्लेन किया, विस्तार से उसको समझा, विस्तार से सिद्धांत को लिखा, ठीक है। तो इस प्रकार आप परिचय लिखेंगे कार्ल मार्क्स यानी कि मार्क्सवादी आलोचना से जुड़ा एक प्रश्न फंसेगा, याद रखेंगे, ठीक है। और मार्क्सवादी आलोचना के चार भागों में विभक्त किया गया है डॉक्टर सत्यदेव मिश्र के अनुसार, जो कि आपके समक्ष प्रस्तुत हैं, चारों भाग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नई समीक्षा का नामकरण ये हमेशा नहीं आता, लेकिन कभी कभार फंस जाता है, तो जरूर इसको तैयार करके जाएंगे, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है भैया कि यथार्थवादी साहित्य की प्रवृत्ति है, ये कभी कभार आता, हमेशा नहीं आता, आप चाहे तो पढ़ बच सकते हैं और इग्नोर भी कर सकते हैं। प्रवृत्तियों का मतलब विशेषताएं भी होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। हो सकता है विशेषता आ जाए या फिर प्रवृत्ति आ जाए, तो दोनों का मतलब एक ही होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन जो कि कई बार आ चुका है, इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है। नई कहानी की विकास यात्रा कब से शुरू हुई, जिसके बारे में हम चलिए जानते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे भैया, नई कहानी का जो विकास है यानी कि शुरुआत है, यात्रा जो है वो शुरू हुई थी बीसवीं शताब्दी के छठे दशक से प्रारंभ हुई थी, ठीक है। और सन 1955 में कहानी पत्रिका का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। ध्यान से सुनेंगे, 1955 का समय हुआ जब कहानी पत्रिका का प्रकाशन हुआ, जिसमें प्रकाशित होने वाली कहानियां परंपरागत कहानियों से कुछ अलग दिखाई पड़ी, ठीक है, यानी कि कुछ डिफरेंस थी। तो इस प्रकार आप बेसिक सा परिचय लिखेंगे कि कहानी का विकास यात्रा कब से शुरू हुई, तो आप लिखेंगे बीसवीं शताब्दी के छठे दशक से हुई और सन 1955 में कहानी पत्रिका का प्रकाशन जो आरंभ हुआ, ठीक है। तभी से जो कहानियां हैं उसमें प्रकाशित यानी कि, अ, मतलब लोगों तक जाने लगी, प्रकाशित होने लगी, लोगों तक पहुँचने, तीन पहुँचने लगी बुक के माध्यम से, ठीक है, और अन्य, अ, माध्यम से, ओके।
तो बेसिक सा परिचय से लिखेंगे। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि नाटक की मुख्य विशेषताएँ बताइए। पहले तो आपको तैयार कर लेना कि भैया नाटक होता क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद नाटक की कुछ क्वालिटियाँ होती है, कुछ विशेषताएँ होती है, उसके बारे में लिखना। तो जैसे कि पहले नंबर एक पे विशेषता जो है ये है कि नाटक का कथानक या विषय वस्तु एक प्रसिद्ध कथा या सत्य घटना पर आधारित होता है। जो नाटक मतलब कि लोग करते हैं या फिर किसी चीज़ को लेकर नाटक, जैसे कि रामलीला चलता है, ठीक है, और शिव जी की लीला चलती है, तो ये कहीं ना कहीं क्या ये रियल घटना है, यानी कि रियल हो चुका है, उसी के बारे में बताया जाता है दोबारा फिर नाटक करके, अलग अलग पात्र, कोई राम, कोई सीता, कोई लक्ष्मण, कोई रावण, अलग अलग पात्र बन के, ठीक है, ऋषि मुनि बन के। तो ये क्या है, ये सब नाटक ही तो है ना, और ये एक प्रसिद्ध कथा भी है और सत्य घटना भी है, उसी पे आधारित होती है नाटक, ठीक है। तो ये प्रमुख विशेषता है। और अगली विशेषता है कि इसका नायक रमणीय गुणों से युक्त एवं प्रसिद्ध वंश में जन्मा कोई राजा या दिव्य पुरुष होता है। तो इस प्रकार की कुछ विशेषताएँ जो कि आपको तैयार कर लेना। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप कैटेगरी का क्वेश्चन है। उत्तर आपके समस्त है, उत्तर एकदम सिंपल भाषा में प्रस्तुत किया गया, सिंपल वर्ड्स में है, ताकि आपको कंफ्यूजन न रहे कि भैया इस शब्द का मतलब क्या होता है, इस शब्द के बारे में तो हमको परिचय ही नहीं, हम तो पहले सुने ही नहीं। तो एकदम सिंपल सी भाषा में और सिंपल से शब्द में प्रस्तुत किया है उत्तर, ताकि आपको आसानी से समझ आ सके एक ही बार पढ़ने के बाद, ठीक है। तो कम से कम आपको चार विशेषताएँ याद कर लेना, बस ज़्यादा नहीं। अगला है कि रिजल्ट्स के अर्थ व भाव के संबंध को किन रूपों में स्वीकार किया गया है, तो ये आप यहाँ पर देख लेंगे। हालांकि रिजल्ट्स से जुड़ा एक प्रश्न फंस सकता है बस, ठीक है, एक प्रश्न जो है फंस सकता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि रंगमंच पर किसी भी पात्र की सर्वप्रथम पहचान उसकी रूप सज्जा से होती है। ये क्वेश्चन ज़्यादातर दीर्घ उत्तर या फिर लघु उत्तर में फंसता है, ठीक है। किसमें फंसता है? लघु उत्तर या फिर दीर्घ उत्तर में, वो भी हमेशा नहीं, ठीक है। मतलब कि इस प्रश्न के आने की जो उम्मीद है वो अस्सी प्रतिशत है, ठीक है। तो उत्तर आपके समस्त है, प्रस्तुत है, तैयार कर लीजिएगा। हम ज़्यादा आपको डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा रहे हैं, और जिस भी प्रश्न का उत्तर मुझे लगता है कि आपको बताना चाहिए उसको बता देते हैं, क्योंकि भाई बहुत ही लंबी पीडीएफ है, ताकि छूट ना जाए कोई क्वेश्चन, इसलिए हम आपको शॉर्ट में बता रहे हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला है कि नाटक शब्द की उत्पत्ति किस प्रकार हुई। नाटक शब्द की उत्पत्ति के बारे में आपको लिखना है कि भारतीय आचार्य ने रूपक के भेदों में नाटक को सर्वप्रथम एवं सर्वोच्च स्थान दिया, ठीक है, इसलिए इसे सभी रूपकों की प्रकृति कहा जाता है। नाटक की उत्पत्ति नट धातु से मानी जाती है, जिसका अर्थ है अवस्था विशेष का अनुकरण, ठीक है, आंशिक, वाचिक, सात्विक, ठीक है, एवं आहार्य अभिनय के द्वारा दुष्यंत, राम आदि पात्रों के साथ, ठीक है, तदात्म्य स्थापित कर लेना ही अनुकरण है। अर्थात अनुकरणीय पात्रों के भावों को वहन कर तदनुकूल अंग संचालन की प्रक्रिया को नाट्य या नाटक कहते हैं, ठीक है। नाटक दृश्य काव्य है, यानी कि देखने वाली चीज़ है, ठीक है, जिसका प्रदर्शन अभिनय द्वारा होता है, यानी कि उसका प्रदर्शन जो शो किया जाता है वो किसी न किसी पात्र, राजा, ठीक है, प्रजा या फिर किसी मंत्री या फिर किसी अन्य पात्र के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार आप लिखेंगे नाटक शब्द के बारे में। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। गीत नाट्य पर टिप्पणी लिखी, ये हमेशा नहीं आता, कभी कभार फंस जाता है। और अगला जो प्रश्न देखने को मिल रहा है वाला आप लोगों को, जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है, ठीक है, नाट्य शास्त्र का रचनाकाल बताइए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, जहाँ तक मुझे जानकारी है ये प्रश्न हमेशा फंसता है परीक्षा में, ठीक है। तो इसका परिचय लिखेंगे, नाट्य शास्त्र के रचनाकार जो है जिनका नाम है भरत मुनि, ठीक है। तो भरत मुनि के व्यक्तित्व के समान ही नाट्यशास्त्र की रचना काल के विषय में भी विद्वानों के गहन अन्वेषण किया है, लेकिन इतने गहन अन्वेषण व खोज के पश्चात भी नाट्यशास्त्र की रचना काल के संबंध में कोई निश्चित निष्कर्ष प्राप्त नहीं हो पाया है। और विभिन्न विद्वानों द्वारा नाट्यशास्त्र का रचनाकाल ईसा पूर्व से लेकर चौथी शताब्दी, ठीक है, तक स्वीकार किया गया है, लेकिन यह भी पूर्णतया भ्रमित करने वाला तथा असंतोषजनक रहा है। मतलब कि ये तो नाट्यशास्त्र तो पता है कि भैया ये भरत मुनि के द्वारा लिखित है और भरत मुनि इसके रचनाकार हैं, लेकिन इसकी जो रचना है कब हुई है, किस काल में हुई, किस सन में हुई, इसके जो मतभेद हैं अलग-अलग कवियों के वो बहुत सारे हैं, ठीक है। कोई स्पष्ट नहीं हो पाया है कि इसकी रचना किस काल में हुई है, लेकिन सभी लोग अपने अपने हिसाब से, अपने अपने उम्मीद, अपने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बताएँ, ठीक है। कुछ मानते हैं ईसा पूर्व से, कुछ मानते हैं कि भैया ये मतलब भ्रमित करने वाला विषय है, ठीक है। तो इस प्रकार अलग अलग लोगों के अलग अलग मतभेद हैं और कुछ विद्वानों के द्वारा इस ग्रंथ का रचना काल ईसा पूर्व के जन्म के 100 से 200 वर्ष पहले या बाद का बताया गया है, ठीक है। तो अलग-अलग लोगों के अनुसार अलग-अलग मतभेद है, लेकिन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। और कई बार आ चुका परीक्षा में, हमेशा आता है, ठीक है। नाट्यशास्त्र के कुल कितने अध्याय हैं, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। तो नाट्यशास्त्र के 36 अध्याय, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और इसमें कुल चौवालीस और छब्बीस श्लोक हैं, ठीक है, याद रखेंगे। प्रतीकवाद का मूल्यांकन कीजिए, हमेशा नहीं आता है तो आप पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। और अगला यथार्थवादी, ये भी, भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ लीजिएगा, का पत, क्या पता ही जाए, ठीक है। काव्य भाषा सिद्धांत का मूल्यांकन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार आ चुका है, तो इस पर जरूर फोकस करके जाएंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। विखंडन की सीमा इतना महत्वपूर्ण नहीं है। अभिनय का अर्थ ये इंपॉर्टेंट है, अति लघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि ठीक है, स्वच्छंदतावादी पाश्चात्य विद्वानों के नाम लिखिए, तो जिसमें ठीक है कोलरिज, शैली, कीटफ है। प्रसिद्ध मार्क्सवादी आलोचकों के नाम, तो नंबर एक पे है डॉक्टर नामवर सिंह, परमानंद श्रीवास्तव जी, ठीक है। तो इस प्रकार आपको परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे। अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घोत्तरीय सभी के सभी क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने इंक्लूड कर दिए हैं ताकि आपको समस्याएं ना हो जरा सा भी। तो पूरी की पूरी पीडीएफ ये आपको हम Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे। एक एक प्रश्न जो बेसिक्स पे लेकर है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कई बार रिपीट हो चुके हैं, उन सभी का इसमें ठीक है, समाह मतलब कि समाहित हैं, ठीक है। तो आप तैयार कर लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी आपके एग्जाम में। ये पीडीएफ हम आपको टेली व्हाट्सअप दोनों पे प्रोवाइड कराएंगे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, आप सभी को मालूम है। लेकिन जो छात्र मैसेज करेंगे उन्हीं को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे कम छात्र होते हैं जो वीडियो को यहाँ तक देख रहे होंगे। चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।